ज्योतिषाचार्य जी, गुप्त नवरात्रि में माता दुर्गा के 10 रूपों की, 9 रूपों की पूजा आराधना की जाती है, तो 9 दिन अलग अलग क्या भोग लगाना चाहिए ताकि माता दुर्गा प्रसन्न हो और जातक की मनोकामनाएं जल्द पूर्ण करे?
हर हर महादेव, जय बाबा वैद्यनाथ। 6 जुलाई से आषाढ़ शुक्ल पक्ष की नवरात्रि को गुप्त नवरात्रि कहते हैं और गुप्त नवरात्रि में माता रानी का विशेष पूजा का महत्व है। यदि आप अपनी मनोकामना चाहते हैं, आप अपनी इच्छा पूरा करना चाहते हैं, तो माता रानी का भोग जो है वह प्रत्येक दिन तिथि और माता रानी नवदुर्गा के हिसाब से आप भोग लगाएं। जैसे प्रथम दिन जो है, जिस दिन कलश स्थापन होगा उस दिन माता रानी का घी से बनी हुई मिठाई का भोग लगाएं। शुद्ध घी का जो बना हुआ है मिठाई उसका भोग लगाएं। और दूसरे दिन दूध से बनी मिठाई का भोग लगाएं। तीसरे दिन पंचामृत का भोग लगाएं। पंचामृत का भोग जो है उसमें पांचों चीज़ मिला करके आप माता रानी को अर्पण करें। चौथे दिन मालपुआ का भोग लगाएं। पांचवें दिन माता रानी को केला अर्पण करें, पीला केला। और छठे दिन गुड़ से बनी <coughs> मिठाई का भोग लगाएं। सातवें दिन मीठा पान का भोग लगाएं। और आठवें दिन लड्डू का भोग लगा सकते हैं। यदि हो सके तो नारियल का लड्डू यदि माता रानी को सातवें दिन भोग लगाते हैं तो अति प्रसन्न माता जी होती हैं नारियल की लड्डू से। और नौवें दिन जिस दिन नवरात्रा की समाप्ति होती है, हवन पूजन होता है, उस दिन खीर और पूड़ी का भोग लगाएं। खीर पूड़ी का भोग लगा करके उस दिन नवरात्रा का जो है हवन इत्यादि, नवमी का बलिदान वगैरह जो भी करना हो उस दिन करके नवरात्रि का विसर्जन कर सकते हैं।